नमस्कार आप देख रहे हैं न्यू जिंडिया और आपके साथ मैं हूँ भानुदी छेट आज हम बात करेंगे बिल बवाल और उस पर उठते सवालों पार यानि कि केन सरकार ने सुमवार को लोग सभा में जो बिल पेस किया है जो करीब आठ घंटे की बहस के बार बारे बज़े जाकर पास हो गया इस बिल को पास कराने में सरकार को कोई मुस्किल नहीं हुई लेकिन इस पर काफी लंबी बहस चली अब नागरिक्ता संसोधन बिल राजी सभा में जाएगा ये विधेयक बुद्वार को राजी सभा में प्येस किया जाएगा सोमवार रात करीब 11 वजे ग्रह मंतरी अमिस्साह ने विपक्षी निताओं की ओर से उठाए गए सवालों का जवाब दिया इसके बाद सोमवार रात 11 वजे कर 35 मिनट पर लोग सभा स्पीकर उम्बिला ने कहा कि ग्रह मंतरी के ओर से सारे बिंदूओं को इसपष्ट किया जा चुका है इसके बाद नहीं लगता है कि नागरिक्ता संसोधन विधेयक को लेकर किसी को कोई कन्फूजन रह गया है इसके बाद लोग सभा स्पीकर ने बिल पर वोटिंग कराई लोग सभा स्पीकर ने बारी बारी से विपक्ची नेताओं की ओर से जताई गई आपत्तियों पर मौखिक वोटिंग कराकर उसे किलियर कराया सारी आपत्ती खारिज होने के बाद विधियक पर मत विवाजन कराया गया जिसके बाद लोगसवा स्पीकर ओम बिर्ला ने नागरिक्ता संसोधन बिल 2019 को पास करने की घोशना की विधियक के पक्ष में 311 है और विपक्ष में 80 वोट पड़े खास वाद ये है कि इस बिल के पक्ष में बीजेपी की पुरानी सहयोगी सिवसेना ने भी सहयोग किया नागरिक्ता संसोधन विधियक 2019 लोगसवा में पास होने पर प्रधानमंती नरेंद्र मोदी ने ग्रिह मंत्री अमिस्सा की तारीफ की प्यम मोदी ने ट्वीट कर लिखा प्रसनता है कि लोगसवाने एक समर्द और व्यापक बहस के बाद नागरिक्ता विधियक 2019 पारित किया है मैं विविन सांसदों और पार्टियों को धन्यवाद देता हूँ जिन्होंने विधियक का समर्थन किया ये विधियक भारत के सदियों पुराने लोकाचार और मानव कि अमूलियों में विश्वास के अनरूप है अगले ट्वीट में प्यम मोदी ने ये भी लिखा कि मैं विशेश रूप से ग्रहमंतरी की सराहना करना चाहूँगा अमिस साहजी ने नागरिक्ता विधियक 2019 के सभी पहनों को इस पश्ट रूप से समझाया उन्होंने लोक इस बिल पर ए आई एम आई एम चीफ असुद्दीन ओवैसी ने विरोध प्रदसन किया और बिल की कौपी को फार दिया था इस पर जाजानकरी के लिए हमाई समझाता रमीश प्रोहित हमारे साथ जुड़े हुए हैं रमेश बिल बवाल और कई सवाल उठ रहे हैं नागरिक्ता संसोधन विधियक 2019 को लेकर कई तमाम सवाल भी उठ रहे हैं हाला कि बिल पास हो गया है लोग सवाह में राज सवाह में भी अब पास करवाना होगा जो बुदवार को होगा लेकिन सवाल ये है कि आखिर इस बिल पर इतना हंगामा क्यों हो रहा है ऐसा आखिर क्या इसमें गलत है जिस पर हंगामा हो रहा है जिस पर सवाल उठने चाहि भानुबात असी है कि यह जो बिल जो है कल पारित हुआ है लोग सभाब है और असल बीजेपी के कोर एजंडे में इक सामेल है यह हूँ जान से राम अंदिर का मसला हो मामला हो या दूसरा इन कला को जारा मामले हो कुछ ऐसे जिशे हैं जो बीजे पीके कोर एजंडे में सामिल है लेकिन यह जो बिल है वो एक अलग तरह का बिल है इसकी अगर इतियास में जाएंगे तो इसकी जड़े है जो जड़े है वो आजादी के बाद से शुरू होती है जब 1950 में जवालाल नहरू और पाकिस्तान के प्राइब मिनेस्टर से उनके बीच में समझाता हूँ तो 1950 में तब से लगा करके अब तक आज तक नागरिक्ता के विशाय को लेकर के कही बाद से शुरू होते रहे हैं लेकिन वो शुरू परीपूर नहीं कहला जा रहे है अब रही बाद के बीजे पी लेके आई एको और यह जो मामला है तो उनके दिमाग और सब इससे है कि पाकिस्तान, बांगला देश और अफगानिस्तान इन तीन देशों में जो रहने वाले जो लोग है गैर मुस्लिम जिसमें कि यह च्छा कैटेगराव की गई है उसमें हिंदू, शिक्त, इसाई, जैन, बाद और पार्सी यह जो लोग है वहाँ पर प्रताडित हो रहा है और उनके साथ में जो दुर्गयोबार किया जा रहा है और वो कभी कबार सैने सैने कुछ-कुछी सोना जो है इंदूस्तान में आकर रहते भी है वो, यहां रह रह रहा है वो लोग, तो वो लोग अब ना तो बारत के नाग अब उनके साथ में मुश्किन यह है कि वो इंदूस्तान के नागरी के नहीं है और कई साल हो गए उनको रहते वे तब बीजेपी ने लगातार उसमें जो है ऐसे मसलों को उठाती रही है, कोर एजेंडर में भी रहा है, अब जाकर के जब पिछली बार भी पूर्ण बहुम है कि इन तीन देशों के लोगों को जो है टार्गर करके किया जया है और दूसरा यह है कि इसका जो है बंगला देश का जो आसाम वाला इलाका है और पस्चिमिक बंगनाल वाला इलाका है जी वहाँ पर भी यह तरह की जो है समस्चाओं से लोग जो है ट्रस है लिहाज़ा तेख सारू बामें के कौन से लोग इंडिसांगे नाज़र्पास किस तरह का है? रमेश पुरहित आपको रोकेंगे हवाइसाद शादाव समस जी भी जुड़ गए है प्रदेश प्रवक्ता बीजे पी के सादाव समस जी बहुत बहुत स्वागत आपका न्यूज इंडिया पर सादाव समस जी नागरिक्ता संसोधन बिल जिस पर बवाल मचा हुआ है संसद में लोग सबा की कारवाई रात रात तक चली कल जिसके लिए अब सवाल ये उठ रहा है कि इस बिल पर हंगामा भी बहुत हो रहा है आकर इस बिल के जरुट क्यों पड़ी देखे मुझे लगता है नागरिक्त शंचोधन विधेर जो आया है इस बहुत लंबे अर्से से आवशकता थी लोक सभा में इससे मोहर लग चुकी है और हमें पॉर्ण विश्वाश है कि राज्य सभा में भी इस बिलको पॉर्ण सहमती मिल जाएगी आज जब देश में एक तरफ अलपसंद ख्यकों को यातनाएं दी जा रही है वो उन्हें धार्मिक परेशानियों से गुजरना पर रहा और उस तंगर्च में वो हिंदुस्तान की ओर रुख करते हैं तो मुझे लगता है कि एक अधिकार बनता है उनका कि जो हमारा जो देश था वो किसी हालात में बट गया बाट दिया गया वो अलग एक विशे है लेकिन जो लोग उस पूरे हिंदुस्तान की आजादी के लिए लड़े उसमें वो लोग भी थे आज जोने धार्मिक और वो लोग उसे परेशान होके अपनी जीवन को किस तरह से छेल रहे थे हैं वो लोग जान सकते हैं और लंबे वक्त से एक इमानदार कोशिश की सैयारी चल रही थे भारते जंता पार्टी मानने मोडी जी को मानने अमिर्चा जी को हम सब लोग बढ़ाई देते हैं कि उन देश को बाटने का काम करें ये लोग अगर वो कहते हैं कि ये बिल बाट देगा देगा देश को वही आप बताईए ना उन्होंने तब नहीं बोला उस कांग्रेस पारटी के बारे में नहीं बोला उस मुस्लिम लीग के बारे में नहीं बोला जिससे पूरे हिंदोस्तान के दो तुकरे कर दिये उसके बारे में वो भूल जाते हैं लेकिन वने आज सनातन विचार भारा को जोड़ने की बात होती है जहाँ बात होती है जिस प będę सब्हारें पाकिस्तान भी आता है पाकिस्तान के अंदर धार्मिक उत्विलन क्या जाता है तो इससे बड़ा उधारन उसका नहीं हो सकता मानिये अमिट शाडी है जिस मजबूती के साथ बात को राजियर लोक्तबा में रखा मुझे लगता है पुरा देश गदगद है और जो ये सेकुलर विचारधारा की राजिनीटी करने वाले लोग है जिन लोगों को आईना है जिन्होंने धर्म के नाम पे देश बाढ़ दिया था आज जब देश में धार्मिक आज़ादी जिन लोगों को नहीं मिल रिया रो मदद की वहाला दा रही है तो चलिए शादाब जी आप देश में हिंदूों को प्रतारित किया जा रहा है ये तो पिछले सतर साल से हम पाकिस्तान के सामने और बंगला देश के सामने यही बाते तो उठाते आ रहे थे लेकि तो फिर बंगला देश को मदद क्यों दे रहे है क्यों बंगला देश के साथ बाचीत बंद नहीं कर रह पाकिस्तान हमारे याँ टेरिस बेज रहा है यह पहली बार हुआ जब मोदी सरकार आई कि अब हम नहीं जा रहे हैं अब वो लोग भाग रहे हैं जो हमारा उस्पीड़न करते थे जो टेरिस लेज़ते थे आज हो जा रहे हैं अपनी मदद मांगती के लिए युए यह जिफर आज पाकिस्तान गुहार लगा ता घूम रहा है इस बात का सुबूत है जो देश की कमाने हो मद्गूत हातों में हैं और जो हमारे साथ जिस तरह का बस्ताव रहे हैं यह तो एक मुद्दा रहा है यह आतंगवाद का मुद्दा रहा चलिए वो अलग मुद्दा है लेकिन जिस तरह से गयर मुस्लिम लोगों को अलग अलग नहीं है आपको नजरीय को बदलना पड़ेगा यह लोग जो वहां बैठे हुए मेरे देश के खिलाफ धार्मिक चंग छेड़े हुए हैं जो देश के खिलाफ देश का माहौल खराब करने के लिए एक शर्यंत रचे हुए चलिए ठीक है रोगने जाओंगा अरुड तरपाथी भी हमाई साथ जुड़ गए हैं कांग्रेस के प्रवक्ता हैं अरुड तरपाथी जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका निउज इंडिया पर जाने बादी जी अरुड तरपाथी जी नागरिक्ता संसोदन बिल को ले लेशने में लेखयो के पाते हैं अर नात में उसको पारिस करवाते हैं लोकसभाते हैं तो करने की यह हम लोग अगर पाहिस्तान में मुस्लिम समाज के साथ कोई दिक्षाय़ वृचो अगर पाकिस्तान में मुसलिम समाज के साथ कोई दिक्कत होती है कि अगारण थे सफे मुसल्मान टाफिस्तान गए हैं खुछ मुसल्मान तो भारत में जो मुसल्मान है क्या उनके अधिकारों से वंचित रखा जा रहा है पाकिस्तान के अंदर किसी हिंदू को उसकी इबादत करने से रोका जा रहा है कि बंगला देश के अंदर किसी को इसकी धार्मिक स्वतंतरता नहीं मिल रही है आगो बिचारा कहा जाएगा वो हिंदूस्तान की तरफ रुख करता है कहता है यार जो जहां से हिंदूस्तान और बंगला देश बने वो इनका बड़ा भाई वो जो वहां के मुसल्मानों को पुरी इमानदारी से जमूरियत का अपनी धर्म को फालो करने का अधिकार है मैं एक मुसल्मानों में बली जम्मादारी से कहता हूँ कि ना भारते जंता पार्टी ना मेरा देश किसी को यहां उसकी इबादत करने से रोकता है लेकिन एक बात आपको समझ भी पड़ेगी इस देश के अंदर कि क्या ये कह सकते हैं तिरपाधी जी कि इमानदारी से पाकिस्तान के अंदर उन्हें स्वतंतरता है क्या ये कह सकते हैं कि बंगलादेश के अंदर उन्हें अपनी धर्मिक स्वतंतरता है और जिन के लिए इंदोस्तान के मुसल्मान से इसका कोई लेना देना नहीं है लेकिन जो पाकिस्तान, बंगलादेश या मेयामार का मुसल्मान यहां आना चाहता है इसे आतंकबात का छपा चिन लोगों के उपर लगा हुआ हम उसे कैसे आलाओ करते हैं देश के अंदर अब इसके ऊपर यह कहते हैं हम राजनीती कर रहे हैं जवाब भी ले लेते हैं अरुड तुर्पादी जी इसमें आपकानी भी अस्पास यह करने हैं कि यह बहुते पाकिस्टान इसमों कर मामला है जिसके कैसी भी कोने से उसनी माना चाहे बिस्व के कोने से तो भारत में उसमें प्रतिबंद आप लगाने की फोसित कर रहे है कि यह हम लोग राम राज की करिकल्पना कर रहे थे और आपको क्या है अब जाते हैं आप लोग इस देश को अभी समझ में आप लोगों से बिनिती हैं इस देश के लोगों को समझिए इस दिश में गरीव अंचित मज़ूर अपरी दर्म के लोग अल्व संख्यक वर्ग बहुत सारे लोग हैं और यही इस देश का सुंगार है इस रिंगार से खिलवान मत करिया आपको अब आपको सुनिये जब तीता जी का अरण हो गया आता है तो भगवान राम ने तो ख़दर मिर्ग से पूछ लिया ता कि सीदा जी आए आज आप जिस बिल का पारिद करने उसमें मुसलम साइट रख दिये क्यों रख दिये आप है अरुण जी और सादाव जी और सादाव जी आरुण जी आपसे मेरा एक क्वेशन है आज हुमन राइट डे भी है आप इस बिल को कम्योनेल एंगल से देखते हैं या हुमिटेरियन एंगल से लोगों का अगर कोई मुसल्मान भी परतारित है पाकिस्तान में बंगला देश में और वहार लगाता है तो मुझे इंडोस्तान की सटीजन चीच चाहिए मेरी मेरे देश की सरकार चलिए ठीक है आप किस मेजरिया से देख रहे हैं इसको क्या यह पारिज होने पर सबका साथ नहीं है आप इसे कमिनल मान रहे हैं तो इसको कमिनल बनाया किसने सरकार ने अब पक्ष ने बनाया है बार्टी जंता पार्टी के पास मुद्धे नहीं है इस देख रहे है इस देख रहे हैं इस देख को इस देख को ततकारी शरकार जर्म के नाम पर नुमाज कराता आता है जेश में हाल लाना चाहती है जेश में जंगे कराना चाहती है और इस सरकार का कोई ना देना नहीं है कभी ये जेश बिकांट पे कोई बात नहीं करती ये जेश कभी मजदूरों पे बात नहीं करती जेश कोई महिलाओं पे बात नहीं कर रहा है ये जेश किस पे बात कर रहा ह जी जी इसादार समस जी चलिए अरुन जी कहते हैं कि ये कम्यूनल है आप कहते हैं हुमिटेरियन है लेकिन क्या आपको नहीं लग रहा है कि जब आप धर्म के नाम पर सरणार्थियों की बात करते हैं तब ही समधान की जो गरिमा है समधान के आदार पर जो मूल भावना है समधान की वो चिनविन हो रही है देखे कहीं समधान के साथ ना तो उसकी भावना है चिनविन हो रही है देश ने आज पहली बार नहीं हुआ कि किसी परेशान लोगों को हमारे देश ने मदद दी हो मैं आपको यह बता दूँ कि आज हम सब लोग जानते हैं हम कबूतर की तरह आखे बंद करने हैं और यह सोचें कि बिल्ली हमें नहीं देख रही है और बिल्ली अपना काम कर जाए तो हमसे बड़ा बेवकूप कोई नहीं होगा हम जानते हैं कि पाकिस्तान से हमारा हम भी आर बैंन सेटा ओफ ओवर विड पाकिस्ताई नाइननी पॉर जानिवघ ऑनी उपर थेवन और लगातार हमारा उद चल रहा है और उस युद को बार बार पाकिस्तान कमिनलिजम का चेहरा सामने रखे चाहे वो कश्मीर के नाम पे हो, हमारे चाहे वो सिक्क टेहरिजम के नाम पे आतंकवाद को फैलाने का काम हो, पाकिस्तान ने किया, इसलिए हम ये मानते हैं, कि देश की व्यवस्थाओं को खराब करने के कुछ लोग हमारे खिलाफ शर्यंद रख सकते हैं, और कि इसलिए हमारे हालाद पाकिस्तान से बेहतर हो गए, वहां भी दिक्कत आईगी, तो हम देंगे उन्हें भी शरण, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आज ही नहीं, आज क्यूंकि देश का वाताबन, जिनके उत्षात पाकिस्तान के अंदर मुशलमानों को नमाज परने नहीं दी जारी, लेकिन ये तो कह सकते हैं न, ये तो मानेंगी कि पाकिस्तान के अंदर हिंदूों को अबादत नहीं करने दी जारी उनके हिसाब से, तो अगर इंसाफ की बात करनी है, अगर सच्चाई की बात करनी है, त मिला आपको मनाई हो आपकी गंदी मानसिता बताता है भारत पिक्चर में यही था कि न्यूज चैनल पता रहा था कि जो भी पाटिशन में पाटिशन चले गए अगर पिसी का बस्टा चला गया तो वहापस आगर मिल रहे थे अगर किसी का पुरुवा जो आपसे परमीशन लेगा या परमीशन देंगे उसको नहीं देंगे आप इसका पस्टिकरन करिए आप लोग देखिए ये बिल आने के बाद इसमें जो जो चीज़ें होगी ये प्रेस्ट्रमाद प्हेलेगा और कच नहीं होगा इस बिल का कोई पाइदा नहीं होना है ना हिंदु का ना मrospect का न कृिस्टन का ना प्रिबाद प्हीं का अज असम भी बंद कर दिया गया है, गौहाटी में दुकाने बंद कर दी गई है, वहाँ विरोध प्रतरसन हो रहा है, उस राज में इतना क्यों बबाल फैला हुआ है। जब इनके पास में कोई तर्क होता है नहीं है, और सबसे बड़ी बात क्या सवाल यह है, जो यहाँ पर रह रहा है, सायनार्थी के रूप में, क्या उनको नागरिक्स के रूप में सुईकार कर लें, और उनको नागरिक्स मिल जाएगी, तो कम से कम वो लोग भी है, जो जो सरकारी होता हो, का जो लाप है, वो ले सकते हो लूप, क्या इन लोगों को महरूम किया जाएगा, क्या अपनी आप अनुग्स मिल जाती है, तो यहार आपके प्रेट क्यों दुखने नकता है? चलिए ठीक है सादा समसजी सादा समसजी बीजेपी पर आसाम की तरफ है ऐसा ही सवाल पस्टिम मगाल के लोगों के बाद में लिए है ऐसा नहीं है और उसमें भी बहुत बड़ी जो संगा है वो मुसलमानों के दिया है चलिए ठीक है ठीक है अरूर तरपाथी जी हमाई साथ है अरूर तरपाथी जी सिफसेनाव ने भी इस बिल का समर्थन किया है क्या उनको समझा नहीं पाई कॉंग्रेस क्योंकि आपकी तो आप साथी है सिफसेना देखिए ऐसा है इस वर्थन कर रहे हैं तो उनका अपना इस्टेंड हो सकता है लेकिन कॉंग्रेस पार्टी हमेशा इस देश के इसमें बात करती है इसमें ही सोच रहे हैं तो क्या मालिए जाए सिफसेना अगर इस बिल को समर्थन देती है तो वो देश हित्में नहीं सोच रही जब शेना समर्थन दे देगी उसके बाद ही हम इस पर पर इस पर इस पर इस पर करते हैं ने समर्थन दिया है ना कल उन्होंने चलिए ठीक है अरुन तरपाटी जी फिलाल वक्त हमें रोग रहा है इस चर्चा को आगे बढ़ाने के लिए अब वक्त की कमी है आपका बहुत और शुक्री है हमाईसाफ जुड़ने के लिए यजञे वह जाफ़ जेंदे आपका बहुत भी भवाद तमाम जानकारी के लिए फिलाल बिल बवाल और कई सभाल यह अभी भी खड़े हुए हैं नाग।Wi्टा संसूदन विल